हेलो दोस्तों, welcome to result Guru channel. जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम रोज़ 11 बजे यहाँ लाइव होते हैं biology के लिए, तो जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लें ताकि आज का लेक्चर हम शुरू कर सकें। Yes Ayesha Hasan, good morning बेटा, वेरी गुड मॉर्निंग। जल्दी जल्दी सेशन को ज्वाइन कर लें। और आप सभी लोग जानते हैं लास्ट क्लास में हम बायोटेक्नोलॉजी और genetics के बारे में पढ़ रहे थे। आज हम पढ़ेंगे Evolution के बारे में। Evolution से पूछे गए क्वेश्चंस आज हमने डिस्कस करने हैं, तो जल्दी। सोनम तिवारी गुड मॉर्निंग बेटा, good morning, very good morning. चलो तो शुरू कर लेते हैं अपनी, अपने क्वेश्चंस को कि क्या कहते हैं आज के क्वेश्चंस। आज हमने Evolution के बारे में पढ़ना है। चलो तो अगर मैं बात करूं <coughs> कुछ क्वेश्चंस की जो एग्जाम्स में पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अभी तक ये जो जिसने भी मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं करा वो इसको डाउनलोड कर ले और हम मूव करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The finches of Galapagos Island provide an evidence in favor of special creation, evolution due to mutation, retrogressive evolution या biogeographical evolution. जो finches of Galapagos Island था वो किसका एविडेंस है? किसने थ्योरी दी थी? डार्विन ने थ्योरी दी थी, ये आप सभी लोग जानते हैं। डार्विन ने फिंचेस को, फिंचेस की थ्योरी दी थी कि जो उनका गैलापागोस आइलैंड पे जो फिंचेस है, जो बीक है उनका, उनका कॉमन एंसेस्टर्स के बारे में बात की थी। कॉमन एंसेस्टर्स। सोनम तिवारी बोल रही है डी होगा, क्या होगा? डी होगा, ओके। बायोजियोग्राफिकल म्यूटेशन होगा, ठीक है। बायोजियोग्राफिक, बायोजियोग्राफी होती क्या है? इट इज द स्टडी, क्या है? It is the study of location, location of different, different, different species, different species, different location के डिफरेंट स्पीशीज को अगर हम स्टडी करते हैं तो हम क्या कहते हैं उसको? बायोजियोग्राफी। बायोजियोग्राफी क्या रिवील करता है कि जो जितने भी क्लोजली, क्लोजली स्पीशीज होते हैं, जितनी भी क्लोजली स्पीशीज होते हैं वो एक आसपास ही रहते हैं, मतलब उनका जो जियोग्राफिकल एरिया होता है वो क्या होता है? कम होता है। जियोग्राफिकल एरिया होता है वो भी क्लोज होता है। क्लोजली रिलेटेड स्पीशीज का जियोग्राफिकल एरिया भी क्या होता है? क्लोज होता है। तो जब उसने आ, किस पे, गैलापागोस आइलैंड पे फिंचेस की बात करी थी तो उन्होंने बताया था कि वो क्या इनिबिट करते हैं? डिफरेंट, जो डिफरेंट आइलैंड पे है, डिफरेंट आइलैंड पे है, वो क्वाइट सिमिलर है, क्वाइट सिमिलर है। उनका एंसेस्टर, जो एंसेस्टर था, जो पहले जहाँ से इवॉल्व हुए हैं वो तो सेम था, वो तो कॉमन था, लेकिन धीरे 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 आगे उन्होंने अपने अकॉर्डिंग, अपने हैबिट के अकॉर्डिंग, फीडिंग हैबिट्स के अकॉर्डिंग क्या कर लिया, उसमें evolution ले आए। तो बायोजियोग्राफिकल Evolution हमें क्या बताता है, फिंचेस ऑफ गैलापागोस का एग्जाम्पल है ये बायोजियोग्राफिकल Evolution. जैसे जैसे जिस जिस एरिया में जिस जैसा जैसा फीडिंग हैबिट था, फिंचेस वैसे वैसे इवॉल्व हो गए। ठीक है, good morning Deepak Tanwar, good morning बेटा, गुड मॉर्निंग शिवांगी। शिवांगी कल कहाँ थे? शिवांगी कल एब्सेंट थी। Adaptive radiation refers to adaptation due to geographical isolation, evolution of different species from a common ancestor, migration of member of species to different geographical area, या power of adaptation in an individual to a variety of environments. Good morning, good morning. आज मैम को थोड़ा सा ऊपर देखने में, आप लोगों के कमेंट्स को देखने में दिक्कत हो रही है। एक्चुअली मेरे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पेन है, है ना, तो मैं लेकिन देख सबको रही हूँ। मैम गेस्ट आए हुए थे, ओके ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, अडेप्टिव रेडिएशन के बारे में पूछा है, क्या है adaptive radiation? Adaptive radiation migration of member of species to different geographical area. आपसे अडेप्टिव रेडिएशन पूछा। अडेप्टिव रेडिएशन होता क्या है, ये कौन सा Evolution है? Evolution of different species, different species का evolution from a common ancestor, from a common ancestor, ancestor. ठीक है, क्या है ये Evolution है डिफरेंट स्पीशीज का जो कहाँ से, कॉमन एंसेस्टर से बिलोंग वो करता है। ठीक है, तो ऑन अ स्मॉल स्केल जो हमने अभी ये जो फिंचेस का एग्जाम्पल पढ़ा था, फिंचेस ऑफ गैलापागोस, ये भी किसका, अडेप्टिव रेडिएशन का ही फंक्शन है, अडेप्टिव रेडिएशन ही शो करता है। ठीक है, तो evolution of different species from a common ancestor, B है इसका ऑप्शन। ठीक है, ओके ओके बेटा, हाँ बी करेक्ट है, बी। ठीक है, मेरी साउंड लो तो नहीं आ रही है, ये बता दो मेरे को, साउंड लो तो नहीं आ रही है? चलो, मैं छोड़ना नहीं चाहती थी आज की क्लास, क्योंकि आज की क्लास में आपको क्या था, Evolution करना था। अगर मैं आज की क्लास छोड़ देती तो आपका Evolution वाला पार्ट छूट जाता, और फिर हमें कब करना पड़ता, मंडे को करना पड़ता, और वो मंडे को जो हम मॉक टेस्ट लेके आ रहे हैं फिर वो वाली सीरीज भी छूट जाती है ना, वो भी एक एक लैग कर जाती। तो इसीलिए मैंने सोचा कि क्लास आज की बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए भी, इसलिए मैंने छोड़ी नहीं। No ma'am sound okay, okay good good very nice. चलो, The scientific name of Homo erectus has been given to, Cro Magnon man, Neanderthal man, Java ape man या Peking man? Yes, Homo erectus का साइंटिफिक नेम, होमो इरेक्टस का साइंटिफिक नेम क्या है? जल्दी बताओ, क्या किसको कहते हैं जिनके पास ब्रेन थोड़ा कम होता है, छोटा ब्रेन होता है ना? होमो इरेक्टस है कौन? <coughs> जावा मैन को कहते हैं। जावा मैन का साइंटिफिक नेम क्या है? होमो इरेक्टस, है ना। लेकिन होमो इरेक्टस का साइंटिफिक नेम पूछा है यहाँ पे, होमो इरेक्टस का, तो J Java ape man, Java ape man ये क्या था? सॉरी, जावा एप मैन क्या है? फर्स्ट स्पेसिमेन है किसका? फर्स्ट स्पेसिमेन है किसका? स्पेसिमेन ऑफ किसका? होमो इरेक्टस का। याद रखना, होमो इरेक्टस जब डिस्कवर्ड हुए थे तो जो फर्स्ट स्पीशीज थी वो कौन सी थी? जावा एप मैन थी, ठीक है। और इनका, इनका साइंटिफिक नेम क्या है? किसका? होमो इरेक्टस का। पहले जिस साइंटिस्ट ने दिया था उसने इसका नाम रखा था पिथियोकैंथ्रोपस इरेक्टस, इरेक्टस। ये किसने दिया था? ड्यूबिस ने दिया था, ड्यूबिस, ठीक है। और जावा मैन वॉज एडवांस्ड, और इसकी, इनकी क्रेनियल कैपेसिटी थोड़ी ज्यादा थी, हमसे तो कम ही थी लेकिन थोड़ी ज्यादा थी, लार्जर थी cranial capacity. Good morning Neelam, good morning. Java ape man, scientific name of Homo erectus has been given to. अच्छा, किसको दिया गया था होमो इरेक्टस का साइंटिफिक नेम? तो किसको दिया गया था? गिवन टू लिखा है, तो जावा एप मैन को, ठीक है, क्लियर है। चले, Which of the following factors help in evolution but is not considered the basic factor of evolution? Evolution, evolved होना, evolution, उसमें जो बेसिक फैक्टर्स थे वो कौन-कौन से थे? आइसोलेशन, अडेप्टेशन, वेरिएशन या म्यूटेशन? यस, फटाफट बताओ इसका आंसर क्या होगा। <coughs> बेसिक फैक्टर क्या है इवोल्यूशन के? बेसिक फैक्टर मैंने आपको चार फैक्टर्स बताए थे। बेसिक फैक्टर्स कौन-कौन से थे? कौन-कौन से थे? एक तो वेरिएशन था, है ना, दूसरा क्या था? जेनेटिक ड्रिफ्ट, जीन पूल में वेरिएशन मतलब म्यूटेशन, म्यूटेशन, अडेप्टेशन, ये कुछ फैक्टर्स हमने पढ़े थे किसमें, Evolution में। तो ये क्या है, Evolution होता क्या है? Evolution is change in the feature of any species in a given area over a period of time और मेनी जनरेशन। मेनी जनरेशन में जब आप चेंजेस देखते हो उनके फीचर्स में, इन द फीचर्स। और ये किस पे डिपेंड करता है? Evolution आपका नेचुरल सिलेक्शन पे डिपेंड करता है, नेचुरल सिलेक्शन पे, नेचुरल सिलेक्शन पे डिपेंड करता है। और ये नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी किसने दी थी? डार्विन ने। डार्विन्स थ्योरी ऑफ Evolution. कि Evolution क्या है, कैसे अकर होता है? नेचुरल सिलेक्शन के द्वारा। जो नेचर सेलेक्ट करती है वो इवॉल्व होते हैं, ठीक है, ताकि वो आगे रिप्रोड्यूस करेंगे। अगर नेचर ने उनको सेलेक्ट नहीं किया तो आगे कैपेबल नहीं होंगे क्या ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करने के, तो इसीलिए उनका Evolution नहीं होगा। Evolution भी उनका होगा जो उनको नेचर सेलेक्ट करेगा, ठीक है। तो आइसोलेशन इज, uh, इनकरेक्ट। आइसोलेशन क्या नहीं है, बेसिक फैक्टर नहीं है किसका, Evolution का। Gradual change, yes, sequential change. चलो next, Which of the following was absent in atmosphere of primitive earth? Methane, ammonia, water या none of these? पूछा है जब प्रिमिटिव अर्थ, क्या पूछा है? प्रिमिटिव अर्थ, प्रिमिटिव अर्थ का एटमॉस्फेयर पूछा है आपसे, क्या प्रेजेंट था? रिड्यूस था, पहली बात तो वो रिड्यूसिंग एनवायरनमेंट था। कौन कौन सी गैसेस प्रेजेंट थी, जल्दी बताओ कौन कौन सी गैसेस, गैसेस प्रेजेंट थी, ये पता है आपको। यूरिया, ओ सॉरी यूरिया कहाँ से आ गया, मीथेन, सॉरी एटमॉस्फेयर की बात कर रहे हैं, मीथेन, अमोनिया, और बताओ। चलो ये दो तो मैंने बता दिए, अब आप बताओ एक आंसर क्या होगा इसका। अगर मैंने आपको बताया कि जो प्रिमिटिव अर्थ था वो क्या था, रिड्यूसिंग था, मतलब तब वहां पे, आ, जो एटमॉस्फेयर में जो गैसेस प्रेजेंट थी वो कम थी। कौन कौन सी गैसेस प्रेजेंट थी मैंने आपको बता दिया, मीथेन और अमोनिया। अब आप करेक्ट ऑप्शन बताओ कि क्या होगा। निकिता गुप्ता कह रही है डी होगा, एन एच थ्री। बेटा अमोनिया तो मैंने लिख ही दिया कि वो गैसेस प्रेजेंट है, और मीथेन भी मैंने लिख दिया सी एच फोर। तो अब क्या होगा, नन ऑफ दीज। हाँ, ऑक्सीजन नहीं थी, फ्री ऑक्सीजन नहीं थी, यस ये बिल्कुल सही कहा किसने, दीपक तनवर ने। वहां पे फ्री ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं थी, किस फॉर्म में थी, वाटर के फॉर्म में। वाटर भी किस फॉर्म में, वेपर के फॉर्म में।
वाटर ने इसके साथ बॉन्ड बना लिया था और कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी प्रेजेंट थी, वाटर वेपर्स प्रेजेंट थे। नन ऑफ दीज आएगा क्योंकि इसमें ऑक्सीजन फ्री स्टेट में अगर लिखा होता फ्री स्टेट ऑक्सीजन नहीं प्रेजेंट थी, किसमें? प्रिमिटिव अर्थ में। ठीक है, चलो next. Yes, oxygen is correct, very good बेटा, no oxygen is present. Evolutionary history of an organism is known as phylogeny, ancestry, paleontology या ontogeny. Evolutionary history किसकी? किसी ऑर्गेनिज्म की क्या कहलाती है? Evolutionary development. Evolutionary development and history of species of एक ग्रुप के अंदर, टैक्सन के अंदर, ऑफ ग्रुप या टैक्सन के अंदर किसमें स्टडी करते हैं हम? फाइलोजेनी में स्टडी करते हैं। तो फाइलोजेनी क्या है? ये स्टडी है किसका? Evolutionary development, phylogeny, evolutionary development and history of species बताती है हमें ए फाइलोजेनी। यस, वेरी नाइस। ठीक है, ये फॉसिल की है, ये एंसेस्टर्स, ये तो हमें सिर्फ ये बताते हैं कि हमारे एंसेस्टर्स क्या कौन थे। ठीक है, चलो next. Theory of natural selection is given by Darwin, Lamarck, Mendel या Hugo de Vries. Hugo de Vries, Hugo de Vries ने क्या प्रपोज किया था, कौन बताएगा? और नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी किसने दी थी? यस, जल्दी बताओ, नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी किसने दी थी? ह्यूगो डिवेरिस ने तो म्यूटेशन थ्योरी दी थी, है ना? किसकी थ्योरी दी थी इसने? म्यूटेशन की। और नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी किसने दी थी? डार्विन ने। और मेंडल ने क्या दिया था? लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, है ना, law of dominance, law of dominance और सेग्रीगेशन लॉ। ठीक है, लैमार्क ने कौन सी थ्योरी दी थी? लैमार्क ने कौन सी थ्योरी दी थी? अब ये कौन बताएगा? यस।
लेमार्क की थ्योरी क्या थी? लेमार्क की किस पे थी? Evolution पे थी, evolution based, evolution based theory थी। लेकिन कौन सी थ्योरी थी? उसने फिजिकल चेंज किसका? ऑर्गेनिज्म का, physical change with environment, with environment. तो इसकी थ्योरी में इवोल्यूशनरी विद नेचुरल सिलेक्शन था, क्योंकि जो नेचर सेलेक्ट करेगा और जो फिजिकल चेंज आ रहे होंगे वो लेमार्कियन की थ्योरी थी। और, अ, डार्विन ने सिर्फ और सिर्फ नेचुरल सिलेक्शन बताया था, नेचर कैसे सेलेक्ट करेगा और धीरे-धीरे उसके बिहेवियर में कैसे चेंज आएगा, ये किसने दिया था? लेमार्कियन ने दिया था। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? चलें, convergent evolution of two species is associated with conversion, convergent evolution बोला है। कन्वर्जेंट evolution कौन से ऑर्गन से होता है? एनालॉगस ऑर्गन से होता है। एनालॉगस ऑर्गन कौन से होते हैं? They have different ancestor, different ancestor. कौन से होते हैं? एनालॉ-, एनालॉगस ऑर्गन्स कौन से होते हैं? सेम फंक्शन जिनका हो, किसका फंक्शन सेम हो और ओरिजिन डिफरेंट हो, ठीक है, तो वो कौन से होते हैं? एनालॉगस ऑर्गन होते हैं। They perform similar function but they have different <coughs> origin <coughs> और उनका एंसेस्टर भी डिफरेंट हो, तो कन्वर्जेंट Evolution होता है। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? चले नेक्स्ट, चलो। Which of the following are not analogous organs? Fins of fishes and flippers of whale, stings of honeybee and scorpion, thorn of, uh, bougainvillea and tendril of, uh, cucurbita, या wings of insect and wings of bird. ये आपके एनसीईआरटी में बहुत अच्छे से मेंशन है। एनसीईआरटी में आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, मैं आपको, अ, वो स्लाइड्स प्रोवाइड करा दूँगी किसकी, Evolution की एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, किसके, एनालॉगस के और होमोलोगस के। ठीक है, तो आपको बताना है इसमें से कौन सा क्या नहीं है, एनालॉगस ऑर्गन नहीं है। होमोलोगस ऑर्गन होते कौन से हैं? Homologous, they have similar structure, similar structure but different function. अब देख लो होमोलोगस कौन कौन से हैं, फिन्स ऑफ फिशेस और फ्लिपर ऑफ व्हेल्स, सेम काम करते हैं, होमोलोगस है। Sting of honey bee and Scorpio, ये भी होमोलोगस है।
नहीं, ये क्या है? एनालॉगस है। जो भी बोलते हो वही सुन लेते हो। थॉर्न्स ऑफ बुगेनविला, बोगेनविला के थॉर्न्स देखे हैं ना, और, और टेंड्रल्स, ये क्या है? इनका सिमिलर स्ट्रक्चर होता है लेकिन फंक्शन दोनों का डिफरेंट है, तो ये क्या है? होमोलोगस है। बाकी सारे क्या है? एनालॉगस है। ठीक है, एनालॉगस में क्या है? फंक्शन सबके डिफरेंट है लेकिन ओरिजिन सबका सेम है। क्लियर है इतनी बात? यस, यहाँ पे कोई डाउट किसी को तो पूछ लो कि एनालॉगस वो होते हैं जिसके एनालॉगस क्या, जिसका स्ट्रक्चर क्या होता है? डिफरेंट होता है बट फंक्शन सेम होता है। यहाँ पे होमोलोगस में क्या होता है? सिमिलर स्ट्रक्चर होता है बट डिफरेंट, डिफरेंट फंक्शन होता है। ठीक है, चलो तो इसका बोगेनविला का और टेंड्रिल्स का स्किटा का, उनके दोनों के फंक्शंस क्या हैं? ओहो, सिमिलर स्ट्रक्चर है, फंक्शन डिफरेंट है। Struggle of existence and survival for the fittest theory was given by, good morning Sunny, good morning बेटा। चलो, स्ट्रगल ऑफ एग्जिस्टेंस किसने दिया था theory? Struggle of existence, struggle of existence and survival for the fittest theory किसने दी थी? डार्विन ने। किसने दी थी? डार्विन ने। क्या बोला था? Evolution is, evolution is natural selection, nature select the fittest, nature उसी को ही सेलेक्ट करेगा जो उस पर फिट हो रहा होगा। ठीक है, अदरवाइज दूसरा वाला क्या हो जाएगा? एक्सटिंक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए बहुत सारे ऑर्गेनिज्म क्या कर गए थे? एक्सटिंक्ट कर गए थे। और एडॉप्टेड फॉर सर्वाइवल, वो बोल रहे थे कि वो ही सर्वाइव कर सकते हैं जो नेचर को एडॉप्ट भी कर सकते हैं। स्ट्रगल है उनके लिए, एग्जिस्टेंस के लिए स्ट्रगल है। तो क्या बोल, किसने दी थी? डार्विन ने थ्योरी दी थी। ब्रांचिंग डिसेंट्स और नेचुरल सिलेक्शन, इसकी दो कॉन्सेप्ट थे डार्विन थ्योरी ऑफ evolution के। चलो next, which of the following is not a concept of Lamarck? Environmental pressure causes variation, rate and survival of organism is different due to variation, inheritance of acquired character. If a organ is not is used constantly, it will continuously increase its size. क्या दिया था लैमार्क ने? लैमार्क ने बोला था misuse and misuse and disuse of organ. अगर ऑर्गन को आप यूज कर रहे हो तो वो इवॉल्व होगा, अगर उसको यूज नहीं कर रहे हो तो वो खत्म हो जाएगा, है ना। तो कॉन्स्टेंटली ऑर्गन को यूज करते रहेंगे तो उसका साइज इंक्रीज हो जाएगा। Acquired character, inheritance of acquired character तो थे ही कि हमें जो, हमारे जो कैरेक्टर्स हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, वो हमने इनहेरिट किए हैं, कहाँ से? एंसेस्टर से। ठीक है, तो लेमार्किन का कॉन्सेप्ट क्या था? एक तो थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस था, थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस, पहली थ्योरी इसकी इनहेरिटेंस के ऊपर भी बोला था इसने, दूसरा इसने यूज एंड डिसयूज के ऊपर भी बोला था, यूज एंड डिसयूज के ऊपर भी बोला था, ठीक है। Rate and survival of organism is different due to variation. Variation तो बोला था कि अगर एनवायरमेंटल प्रेशर लगेगा तो वेरिएशन आएँगे, चेंजेस आएँगे, वही तो फिट होंगे, ठीक है। तो rate and survival of organism is different due to variation, ये नहीं बताया था इसने, ठीक है। उसने क्या नहीं बताया था, वेरिएशन को उसमें नहीं लिया था, did not put variation under consideration. According to neo Darwinism theory, which of the following is responsible for the origin of new species? Neo Darwinism theory क्या कहती है कि न्यू स्पीशीज कैस, कैसे आई, म्यूटेशन से आई, यूजफुल वेरिएशन है नेचुरल सिलेक्शन से आई, या mutation together with natural selection से आई, और हाइब्रिडाइजेशन से आई। यस, उसने क्या किया, सारे डेटा को एक्यूमुलेट किया, कौन सा, अडेप्टिव वेरिएशन को, अडेप्टिव वेरिएशन को उसने देखा, वो जो नेचर के साथ इवॉल्व हो रहा है, नेचुरल सिलेक्शन उसको, वो क्या चेंजेस ला रहा है, वो क्या ला रहा है, चेंजेस ला रहा है, सिक्वेंशियल चेंजेस ला रहा है, और वो न्यू स्पीशीज का ओरिजिन कर रहा है, ओरिजिन ऑफ न्यू स्पीशीज कर रहा है। तो उसने दोनों चीजें देखी, वेरिएशन को भी देखा और जिसके कारण म्यूटेशंस हुई, और उसने ये भी बताया कि ये वेरिएशंस किसके द्वारा हो रही है, नेचुरल सिलेक्शन के द्वारा हो रही है। तो इसने दोनों चीजों को कंसीडर किया था, ठीक है। किसने, नियो डार्विज्म ने, नियो डार्विन, डार्विन थ्योरी ने, ठीक है। नियो डार्विन थ्योरी क्या थी कि म्यूटेशन सडन चेंज है, म्यूटेशन क्या है, एक सडन और डिसकंटिन्यूअस वेरिएशन है। जब ये, जब एनवायरमेंट इसको फेवर करेगी ना तो वो सरवाइव कर जाएगा, ये कहता था नियो डार्विन थ्योरी, ठीक है। तो इसने क्या बताया था, म्यूटेशन बताया था, किसके साथ, नेचुरल सिलेक्शन के साथ। Yes, very nice, C is correct, very good बेटा। Next, one of the important consequence of geographical isolation is no change in the isolated fauna, preventing speciation, speciation through reproductive isolation या random creation of new species. Geographical isolation के लिए ओरिजिन, आपको पता है जो स्पीशीज का ओरिजिन हुआ है वो कहाँ से हुआ है, उसके एंसेस्ट्रल, एंसेस्ट्रल स्पीशीज से हुआ है ना, एंसेस्ट्रल स्पीशीज से हुआ है, क्योंकि जो जियोग्राफिकल एरिया है, जियोग्राफिकल आइसोलेशन है, वो क्या कर देता है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन भी कर देता है। अब कोई दूर दूर है तो अगर वो एक दूसरे जियोग्राफिकल एरिया में है, एक दूसरे जियोग्राफिकल एरिया में है, तो रिप्रोडक्शन आइसोलेशन भी हो जाएगा, रिप्रोडक्शन आइसोलेशन भी हो जाता है, और जिसके कारण क्या होती है, स्पीशीज एलोपेट्रिक स्पेसिएशन होता है, एलोपेट्रिक स्पेसिएशन होता है, डिफरेंट जियोग्राफिकल एरिया की स्पीशीज इवॉल्व होती है, है ना। तो यहाँ पे no change in isolated fauna ये तो नहीं था, प्रिवेंटिव स्पेसिएशन ये भी नहीं था, स्पेसिएशन थ्रू रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन, ठीक है। ये इसका जियोग्राफिकल आइसोलेशन का मेन क्या था कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन भी हो जाता है, क्या हो जाता है, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन भी हो जाता है। चलो नेक्स्ट। यस बेटा क्या पूछ रहे हो, ग्यारह बजे होती है, यस एवरी मॉर्निंग ग्यारह बजे। आज मैम की नेक में ना इतना पेन है कि मेरी ऐसी गर्दन घूम नहीं रही है, ऐसे नहीं घूम रही है, बस ऐसे एक जगह मैंने टिकाई हुई है। मैं बस आप लोगों के कमेंट्स देख सकती हूँ इतने तक, मतलब मेरी आईज इतने तक जा रही है, इससे ऊपर नहीं जा रही है, ठीक है। तो आज आप क्या कर रहे हो, आज मैम के साथ एडजस्ट कर रहे हो कि मैम हमें देख नहीं रही है। Which one of the following amino acids was not found to be synthesized in Miller's experiment? Miller, Urey और मिलर ने ए, क्या किया था, एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसमें अमाइनो एसिड अबायोटिकली, अबायोटिकली अमाइनो एसिड्स बनाए थे, है ना, फॉर्म्ड किए थे सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड से। किससे? सिंपल ऑर्गेनिक कंपाउंड से। यस, हाँ, तो क्या था, मिल, ए, कौन थे, मिलर और यूरे, मिलर एंड यूरे। उन्होंने क्या एक लेबोरेटरी में, लैब के अंदर क्या बनाया था, अमाइनो एसिड्स और कुछ बेसेस को सिंथेसाइज्ड किया था, जिसमें से कौन-कौन से अमाइनो एसिड आए थे, सारे बल-, बच्चे बोल रहे हैं aspartic acid. It's okay ma'am, आप अपना ख्याल रखें, okay thank you. Glycine, aspartic acid और एलानिन ये बने थे, ग्लूटामिक एसिड नहीं था, ठीक है। Glutamic acid is not synthesized in this experiment. Next, organs which have same fundamental structure, vestigial organ, homologous organ, analogous organ, homoplastic organ. Yes, कौन से हैं जो सेम फंड, जिनका स्ट्रक्चर सेम होता है? अभी मैंने आपको बताया। यस, ये तो खुद बता दो, vestigial organ, homologous organ, analogous organ या होमोप्लास्टिक ऑर्गन। यस, जल्दी जल्दी बताएंगे इसका करेक्ट ऑप्शन।
Homolog organs which have same fundamental structure. Vestigial organ, homologous organ, analogous organ या homoplastic organ. Homologous organ, very nice, very good. तो होमोलोगस ऑर्गन क्या होता है? होमोलोगस ऑर्गन क्या है? <coughs> एनालॉगस कौन बोल रहा है? वो ऑर्गन जो जिनका सेम स्ट्रक्चर है but, but have, but have different function, different function. इसका एग्जाम्पल बता दो जल्दी से, जल्दी से। फोर लिम्ब ऑफ मैन किसके साथ? फोर लिम्ब ऑफ मैन और four limb of whale, bat, lizard, ये सब क्या है? लिजार्ड तो चलो से अलग हो गई, बैट, चीता, ये रन किसके लिए हेल्प कर रहे हैं? ये रनिंग के लिए हेल्प कर रहे हैं। आप किसके लिए काम कर रहे हो? किसके लिए कर रहे हो? कुछ और चीजों के लिए, है ना, हाथ का यूज, और वो किसी और चीज के लिए। मतलब स्ट्रक्चर क्या है? सिमिलर है, होमोलोगस है, क्योंकि सेम ओरिजिन है, एंसेस्टर सेम है, है ना, सारे मैमल्स हैं। दिख नहीं रहा है क्या बेटा? आज थोड़ा सा मेरे को, मैं कमेंट्स देखने में थोड़ा सा वो कर रही हूँ क्योंकि मेरी गर्दन थोड़ी उठ नहीं रही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which of the following is not true for a species? Member of species can interbreed, variations occurs among member of species, gene flow does not occur between the population of species, each species is reproductively isolated from organic species. Yes, ape and man. अब यहां से बताओ स्पीशीज के लिए क्या नहीं है सही? क्या स्पीशीज के सेम मेंबर के स्पीशीज इंटरब्रीड कर सकते हैं? कर सकते हैं, है ना। Species are those which are capable of interbreeding them among self, तो इंटरब्रीड कर सकते हैं, ठीक है, वो अपने जीन्स को एक्सचेंज कर सकते हैं। Variation occurs among member of species, और ये वेरिएशंस भी आ जाते हैं, है ना। अगर स्पीशीज में इंटरब्रीड होगा तो वेरिएशंस तो आएंगे, एकदम एग्जैक्ट कॉपी थोड़ी बन रही है। Gene flow does not occur between the population of species, या each species is reproductively isolated, reproductively isolated from.
यस, क्या हुआ फिर? क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे जो जीन स्पीशीज है वो क्या कर रहा है, इंटरब्रीड कर रहा है। Variation occurs among member of species. Variation किसमें हो रहा है? मेंबर ऑफ स्पीशीज में हो रहा है। Gene flow does not occur between the population of species. Gene flow कहाँ नहीं अकर होता? पॉपुलेशन। जीन फ्लो तो अकर होता है पॉपुलेशन ऑफ स्पीशीज में, ये तो गलत स्टेटमेंट है, तो सी स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट। ठीक है, क्लियर है? चले next. Now next, big bang theory was proposed by, Big Bang theory was proposed by Kant, Miller, Lemaitre या डार्विन। बिग बैंग थ्योरी किसने प्रपोज करी थी? यस बताओ, बिग बैंग थ्योरी थी क्या? ये तो सबको पता होगा बिग बैंग थ्योरी क्या थी। बिग बैंग थ्योरी थी कि जो यूनिवर्स है वो कहाँ से स्टार्ट हुआ है, एक टाइनी डॉट से स्टार्ट हुआ है। किससे? टाइनी डॉट से। और इस टाइनी डॉट में इमेंस, बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस हुई और इसने क्या कर दिया, एक ब्लास्ट कर दिया। जब इसने ब्लास्ट किया और यूनिवर्स क्या हुआ, कूल डाउन हुआ, कूल डाउन हुआ, तो क्या आ गए, स्टार्स, गैलेक्सीज आ गए यूनिवर्स में। तो ये थ्योरी किसने दी थी? लिमैट्रे ने दी थी। ठीक है, सी, यस, लिमैट्रे ने दी थी। वेरी नाइस, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। चलो next, yes, origin of universe. Darwin finches are an example of brood parasitism, connective link, adaptive radiation या सीजनल माइग्रेशन। डार्विन फिंचेस किसका एग्जाम्पल है? अभी तो बताया, गैलापागोस, अ, किसमें, आइलैंड में, गैलापागोस आइलैंड में किसने? डार्विन ने क्या किया था कि हर एक जो स्पीशीज है वो क्या हुई है, different, different beak shape and size, beak shape and size. ये किस पे डिपेंड किया? Depend on their feeding habit, feeding habit. तो क्या हुआ, इवॉल्व हुए डिफरेंट बीक और उससे। तो ये किसका एग्जाम्पल है? अडेप्टिव रेडिएशन का। एंसेस्टर क्योंकि कॉमन है, एंसेस्टर क्या है, कॉमन है, लेकिन बाद में इवॉल्व हो गए according to environment, environmental factors, कि उनका फीडिंग हैबिट कैसा, खाना उन्हें वहां पे मिल रहा है, है ना। अब आप एडेप्टिव रेडिएशन का एक और एग्जाम्पल देती हूँ। अब बच्चे होते हैं, एक, एक कपल है, उसने तीन चार बच्चे प्रोड्यूस किए, सारे बच्चे अलग-अलग जगह चले गए, कोई अमेरिका चला गया, कोई इंडिया में रह गया, कोई अफ्रीका में चला गया, है ना।
अब क्या हुआ, थोड़े टाइम बाद आप देखोगे हर बच्चे का लाइफस्टाइल चेंज होगा, लाइफस्टाइल चेंज होगा। ये भी क्या है, एक एडेप्टिव रेडिएशन है, मतलब एंसेस्टर कॉमन है, जहाँ से ओरिजिन हुआ है वो कॉमन है, लेकिन बाद में जाके उन्होंने क्या कर लिया, डिफरेंट डिफरेंट, अ, क्या ले लिए, डिफरेंट अडेप्टेशन ले लिया, किससे, एनवायरमेंट को देखते हुए, ठीक है। तो ये किसका एग्जाम्पल है, एडेप्टिव रेडिएशन का। Next, which one of the following is incorrect about the characteristic of protobionts as envisages as a bionic origin of life? Yes, क्या होगा इसका आंसर? <clears throat> प्रोबायंट्स कौन से होते हैं, जिनके पास जो कैटा, कैटाबॉलिकली कैपेबल होते हैं, कैटाबॉलिकली क्या होते हैं, कैपेबल होते हैं, ठीक है। तो as in in abiogenic origin, abiogenic origin में अ प्रोबायो, ये क्या है, ये प्रोटोबायंट्स। पहले तो देखो प्रोटोबायंट्स क्या है, प्रोटोबायंट्स क्या है, एग्रीगेशन है, किसका, aggregation of abiotically, abiotically produced organic molecule का, प्रोड्यूस्ड ऑर्गेनिक <coughs> मॉलिक्यूल का। उसने क्या कर लिया, एक मेम्ब्रेन अपने आसपास सराउंड कर ली, तो ये क्या हो गया, मेटाबॉलिकली एक्टिव हो गया, है ना, रिप्रोड्यूस भी कर सकता है, मेटाबोलाइज भी कर सकता है, ठीक है, और मेटाबॉलिकली एक्टिव हो गया। They were partially isolated from surrounding, they could maintain an internal environment, they are able to reproduce, they could separate combination of molecule from surrounding. ये क्या कह रहा है, इनकरेक्ट पूछा है, इनमें से कौन सा, बाद में सारे स्मार्ट हो गए, हाँ, इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है वो पूछ रहा है। तो ये क्या कर सकता है, पार्शियली आइसोलेट हो गया, कहां से, सराउंडिंग से। They could maintain a internal environment, internal environment को मेंटेन कर सकता है, रिप्रोड्यूस भी कर सकता है। They could separate combination of molecules from the surrounding, ये पर ये नहीं कर सकता है ना, सेपरेट नहीं कर सकता किसको, सराउंडिंग्स में जो मॉलिक्यूल्स हैं उनको, और मॉलिक्यूल्स को थोड़ी हटा सकता है, खुद हट सकता है वहां से, पार्शियली आइसोलेट हो सक-, हो सकता है, लेकिन अदर मॉलिक्यूल्स को नहीं हटा सकता, है ना। चलो next, Which of the following provides most evident proof of evolution? Fossils, morphology, embryo या vestigial organs? मुनमुन नहीं आई आज। मुनमुन गर्ल है बॉय है? चलो नेक्स्ट देखो, सबसे मोस्ट एविडेंट प्रूफ किसका, evolution का क्या था, जल्दी बताओ क्या था इसका।
सबसे एविडेंट प्रूफ ऑफ evolution क्या था? फॉसिल्स थे, है ना। फॉसिल्स क्या करे हुए थे? प्रिजर्व करके रखते हैं। जो प्रिजर्व रिमेन होते हैं किसके? ट्रेसेस होते हैं एनिमल्स और प्लांट्स के, प्लांट्स और एनिमल्स के, वो क्या होते हैं? फॉसिल्स होते हैं। और ये हम इससे क्या पता लगा सकते हैं कि कॉमन एंसेस्टर कौन था, क्या क्या नेचर में चीजें थी जो वो इवॉल्व हुए हैं। अब पहला एनवायरनमेंट कैसा था और अब का एनवायरनमेंट कैसा है, तो फॉसिल्स जो है वो बेस्ट एविडेंट है किसका? Evolution का। ठीक है, यस बेटा, मुझे भी लग रहा है ऐसा। It's too hurting. In case of peppered moth, the black colored form became dominant over the light color form in England during Industrial Revolution. This is an example of, पहले क्या था, जो मोथ थी कहाँ पे, इंग्लैंड में, वो कैसी थी, वो पहले लाइट कलर की थी, फिर जब इवॉल्व हुई तो वो ब्लैक कलर की हो गई, ब्लैक कलर डोमिनेंट हो गया। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्रीज रिवोल्यूशन हो गया, इंडस्ट्रीज में सारा जो एनवायरनमेंट है वो भी कैसा हो गया, डार्क हो गया, ब्लैक हो गया, जिसके कारण, कारण मोथ का कलर भी कैसा निकलने लग गया, ब्लैक निकलने लग गया। ठीक है, तो ये किसका, किसका एग्जाम्पल है? Inheritance of dark colour character acquired due to darker environment, natural selection whereby the darker forms were, uh, selected, appearance of darker colour individual due to very poor light, या प्रोटेक्टिव मिमिक्री। मिमिक्री क्या होता है? मिमिक्री होता है कुछ ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म प्रे से बचने के लिए किसी और ऑर्गेनिज्म की मिमिक्री करने लग जाते हैं। वो ऐसा दिखाते हैं कि हम, हम क्या हैं, हम इनके प्रे नहीं है, है ना। पढ़ा था ना आपने किसमें, प्रिडेटर्स में मिमिक्री। ठीक है, हाँ हाँ बेटा, नेचुरल सिलेक्शन, हाँ नेचुरल सिलेक्शन की वजह से नेचर ने उसको सेलेक्ट किया है वैसा डार्कर फॉर्म्स, है ना। चलो next, Which of the following was not given by Darwin's theory of evolution? Struggle of existence, overproduction, natural selection या जेनेटिक ड्रिफ्ट? इनमें से कौन सी थ्योरी है जो किसने नहीं दी? डार्विन की थ्योरी नहीं है ना। स्ट्रगल ऑफ एग्जिस्टेंस तो है, है ना, स्ट्रगल ऑफ, अ, ये तो है, एग्जिस्टेंस भी है, नेचुरल सिलेक्शन भी है, ओवर प्रोडक्शन भी है, लेकिन जेनेटिक ड्रिफ्ट नहीं है। कैसे जीन फ्लो होगा ये नहीं पता उसको, है ना। रिपीट क्वेश्चन नंबर 21। 21 में एक मोथ थी, कहाँ पे? अ, इंग्लैंड के अंदर। इंग्लैंड के अंदर जो मोथ थी पहले वो लाइटर कलर की होती थी, लाइट कलर की होती थी। जैसे जैसे इंडस्ट्रियल इवोल्यूशन आए, बहुत सारे इंडस्ट्रीज बनी वहाँ, वहाँ का एनवायरनमेंट जो है, गैसेस बहुत ज़्यादा इवॉल्व होने लग गई, तो एनवायरनमेंट में चेंजेस आने लगे, एनवायरनमेंट में चेंजेस आने लग गए तो वो कैसे इवॉल्व हो गई, ब्लैक कलर की इवॉल्व हो गई। अब जो ब्लैक कलर की सारी स्पीशीज आने लग गई, तो ये किसका एग्जाम्पल है? इनहेरिटेंस किया है डार्कर कलर को? नहीं, पहले तो लाइटर कलर था, डार्कर को इनहेरिटेंस थोड़ी किया है।
क्या था, नेचर ने उसको सेलेक्ट किया है, क्योंकि नेचर में एनवायरनमेंट में चेंजेस आए जिसकी वजह से वो क्या हो गई, डार्कर कलर की हो गई। ठीक है, क्लियर है दीपक तनवर, क्लियर है बेटा? चलो नेक्स्ट। तो जेनेटिक ड्रिफ्ट नहीं बताया था किसने, डार्विन ने। डार्विन की एवोल्यूशन थ्योरी में जेनेटिक ड्रिफ्ट को नहीं क्या किया था, कंसीडर किया गया था। चलो next, Which one of the following scientists name is correctly matched with the theory put forth by him? De Vries ने नेचुरल सिलेक्शन दिया था, मेंडल ने थ्योरी ऑफ पेंगेनिस दिया था, विस्मैन ने theory of continuity of germ, germ plasm दिया था, या पास्चर ने इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर दिया था। Crystal clear, okay very nice. Deepak Tanwar की आवाज सुन के तो मैम खुशी खुशी हो जाती है मैम को। चलो ये बताओ साइंटिस्ट कौन से करेक्टली मैच नहीं है उनकी थ्योरी के साथ? डिवेरिस ने नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी दी थी, करेक्टली मैच है, सॉरी। डिवेरिस ने क्या दिया था, अभी मैंने आपको बताया, डिवेरिस ने म्यूटेशन पे दी थी, है ना, म्यूटेशन की थ्योरी दी थी इसने, ठीक है, म्यूटेशन की थ्योरी दी थी। मेंडल ने क्या दिया था, इनहेरिटेंस की थ्योरी दी थी, इनहेरिटेंस, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस दिया था। विस्मैन ने क्या दिया था, इसने कॉन्टिन्यूटी ऑफ जर्म प्लाज्म बताया था, continuity of germ plasm. Germ ये क्या था कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है, हेरिडिटी इंफॉर्मेशन है, वो कहां से आ रही है, जर्म सेल से आ रही है। कहां से आ रही है, जर्म सेल से। तो जर्म सेल से ही आ रही है ना, जितनी भी हेरिडिटी इंफॉर्मेशन है वो कहां से आ रही है, जर्म सेल से आ रही है। पास्चर ने क्या दिया था, इसने तो वैक्सीन डिजीज की थ्योरी दी थी पास्चर ने। चले तो करेक्ट ऑप्शन क्या है, सी, यही करेक्टली मैच है, बाकी तो सारे गलत हैं। ठीक है, चलो पैस्चराइजेशन भी दिया था। नेक्स्ट, एक लुइस पास्चर ने एक उसकी डिस्कवरी भी की थी मेडिसिन की, किसकी? Louis Pasteur discovered which medicine, बताओ किसकी सबसे पहले, बताओ जल्दी, कौन सी वैक्सीन दी थी? रेबीज की, रेबीज, ठीक है, हाँ चलो next. Darwin finches provide an excellent evidence in the favor of organic evolution. These are related to which of the following? Embryological, paleontological, anat-, anatomical या biogeographical? Darwin finches के बारे में पूछा है।
जब वो गैलापागोस आइलैंड में गया था तो उन्होंने क्या देखा? फिंचेस में फ्लक्चुएशन देखी। किसके कारण? किसके कारण? बायोजियोग्राफिकल, जियोग्राफिकल एरिया चेंज हुआ था, जिसके कारण क्या था, उसके फिंचेस में भी डिफरेंट आ, डिफरेंट था। किस फिंचेस, किसकी, उसके बीक का साइज और size and, size and structure. चलो next. An important evidence in favor of organic evolution is the occurrence of homologous and vestigial organ, analogous and vestigial organ, homologous organ या homologous and analogous organ. Organic evolution कैसे अकर हुआ, जल्दी बताओ। गेस्ट आए थे शिवांगी के घर में, ओके। आपसे पूछा गया है होमोलोगस ऑर्गन, एन इंपॉर्टेंट, नहीं, an important evidence of organic evolution. Organic evolution का जो इंपॉर्टेंट एविडेंस है वो किसके कारण है? होमोलोगस एंड वेस्टिजियल ऑर्गन के कारण, है ना। Homologous organ which have same evolutionary, क्योंकि उनका इवोल्यूशनरी ओरिजिन क्या है, सेम है, ठीक है। और वेस्टिजियल ऑर्गन, वेस्टिजियल ऑर्गन भी यही बताता है, क्योंकि वेस्टिजियल ऑर्गन पहले एंसेस्टर्स में काम करते थे लेकिन अब काम नहीं करते हैं, तो ये भी क्या है, इवोल्यूशनरी चेंजेस है, ठीक है। होमोलोगस एंड वेस्टिजियल होगा बेटा। एनालॉगस तो डिफरेंट, एनालॉगस में तो डिफरेंट इवोल्यूशनरी होता है, यहाँ तो इवोल्यूशन फेवर करता है, वो पूछा है, ठीक है। चलो क्या हुआ, हाँ बस बेटा क्वेश्चन ऑलमोस्ट खत्म होने वाले हैं, ठीक है। नेक्स्ट, वो खत्म ही हो गए। चलो this is all about your today's class, ठीक है। आज की क्लास में हमने कुछ क्वेश्चंस कर लिए हैं किसके, इवोल्यूशन के। नेक्स्ट क्लास में ना हम मंडे से क्या करेंगे, हम मंडे से मॉक टेस्ट करेंगे। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हम मंडे से नेक्स्ट वीक पूरा मॉक टेस्ट के लिए uh, करेंगे, जिसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन करेंगे। आपके पास देखो कितने बल्क में क्वेश्चन हो गए होंगे। क्या इससे, इससे बाहर भी कोई क्वेश्चन बना सकता है? अगर आप कोई भी पेपर दे रहे हो, चाहे यूपी टीजीटी का दे रहे हो या यूपी पीजीटी का दे रहे हो, केवीएस का दे रहे हो, चाहे डीएसएसबी का दोगे, किसी का भी दोगे, क्वेश्चन तो सेम है, कंसेप्ट तो सेम है। biology डीएसएसबी में अलग नहीं होती, यूपी टीजीटी में अलग नहीं होती, केवीएस में अलग नहीं होती, सब में क्या रहती है, सेम रहती है। तो आपके पास हर एक टॉपिक के क्वेश्चंस अब आ गए हैं, है ना। कोई टॉपिक बचा है तो बता दो। यस, कोई टॉपिक बचा है तो बता दो, मैं शेयर कर दूंगी आपके साथ, किसमें, टेलीग्राम चैनल पर, अगर आपको किसी और के क्वेश्चंस भी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट से अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, हम मॉक टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको डिस्कस करेंगे मंडे से, ठीक है। तो bye bye, thank you so much, thank you so much बेटा।
Thank you. ठीक है, हाँ मैम थोड़ा सा रेस्ट करेगी तो ठीक हो जाएगा। Okay, thank you so much. Okay, bye bye, take care and have a nice day.